नमस्कार दोस्तों, जो एथलीट्स होते हैं, प्लेयर्स होते हैं, जब वो olympics में जाते हैं तो अपने देश को रिप्रेजेंट करते हैं। कोशिश रहती है कि वो मेडल ला सकें और जो इतने साल की मेहनत है उसको किसी प्रकार से और ज़्यादा बेहतर प्रदर्शन कर सकें। लेकिन आप सोच के देखिए कि कोई देश से एक एथलीट आया है, जैसे कि tokyo olympics में गया है और वहां पर जाकर वो वापस अपने देश नहीं जाना चाहता क्योंकि उसको डर लगता है कि उसको जेल में बंद कर दिया जाएगा, उसकी जान को खतरा है। ऐसा ही कुछ आपको बेलारूस की एक एथलीट के साथ देखने को मिलेगा। और बेसिकली क्या हुआ है कि वो टोक्यो में जब गई तो वहां पर कुछ कंट्रोवर्सी हो गई जो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, लेकिन यहां पर वो टोक्यो से वापस जाने के लिए तैयार नहीं थी। इसको लेकर कई सारे देशों ने मदद करने की कोशिश की और फाइनली poland में वो चली गई हैं और वहां पर जाकर रेफ्यूजी ले लिया है। तो इसके बारे में हम देखेंगे कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, बेलारूस में सिचुएशन क्या है, उनके जो प्रेसिडेंट है वो इतना ज़्यादा ऑटोक्रेटिक क्यों बताए जाते हैं। तो काफ़ी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप study iq को सपोर्ट करना चाहते हैं तो you have to simply click the join button और यहाँ पर जाकर आप हमें बहुत ही कम दाम पर सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहाँ पर हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि जो बेलारूसियन ओलंपिक एथलीट हैं, इनका नाम है krystsina tsimanouskaya. ये बेसिकली क्या है कि 200 मीटर में पार्टिसिपेट करने वाली थी, मतलब जो 200 मीटर की रेस होती है उसमें पार्टिसिपेट करने वाली थी, लेकिन कुछ कंट्रोवर्सी की वजह से यहां पर उनको बोला गया कि आप वापस बेलारूस चलो और फिर वो यहां पर समझ गई कि उनको इनको खतरा है, अगर वो वापस देश जाएंगी तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर क्रैकडाउन हो सकता है, जेल में बंद किया जा सकता है, क्योंकि बेलारूस के इस समय जो प्रेसिडेंट हैं वो कोई भी क्रिटिकल वॉइसेस को नहीं सुनते हैं और कोई भी उनके खिलाफ बोलता है, सोशल मीडिया हो कहीं पर भी, तो वो उसको जेल में बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैप में हम देख लेते हैं, हम बेसिकली बेलारूस की बात कर रहे हैं। ये यूरोप का देश है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पाओगे, ये बेलारूस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और इसकी कैपिटल है मिन्स्क, ठीक है। और ये रशिया के काफी करीबी करीब है ऐसा बताया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर जो उन्होंने रेफ्यूज लिया है वो लिया है poland के अंदर, ये जो वॉर्सो आप देख रहे हो वहां पर जाकर रेफ्यूज ले लिया है। और वेडनेसडे की बात है, वो बेसिकली जापान से जो है वो पहले गई ऑस्ट्रिया, और ऑस्ट्रिया यहाँ पर आप देख सकते हो वियना बाउंड फ्लाइट था, जापान से इधर आई और फिर यहाँ से वो poland में लैंड भी कर गई हैं, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। और वहां पर उनको poland के अंदर ह्यूमैनिटेरियन वीजा दिया गया। मैं आगे, आगे आपको बताऊंगा कि आखिरकार poland ऐसा क्यों कर रहा है, मतलब कि poland को क्या पड़ी है कि वो यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन वीजा दे, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुई होगी बेलारूस और poland के बीच में भी, राइट। तो बेसिकली ये कंट्रोवर्सी है क्या, आखिरकार जो प्लेयर हैं, जो एथलीट हैं, उनको डर क्यों लग रहा है। सबसे पहली बात तो वो 24 साल की हैं और वो यहाँ पर olympics में 200 मीटर का जो रेस है उसमें पार्टिसिपेट करने आई थी, लेकिन क्या हुआ कि उन्होंने पब्लिकली क्रिटिसाइज कर दिया सोशल मीडिया पर कि उनके जो टीम मेंबर्स हैं वो उनके साथ जबरदस्ती कर रहे हैं कि आप four hundred, four into four hundred metre, metre जो रिले है उसमें पार्टिसिपेट करो, ठीक है। आप समझो वो गई हैं 200 मीटर रिले पार्टिसिपेट, 200 मीटर का रेस पार्टिसिपेट करने के लिए, लेकिन उनसे जबरदस्ती वहां पर बोला जा रहा है कि फोर इंटू फोर हंड्रेड मीटर में आपको पार्टिसिपेट करना है। इसको लेकर वो काफी ज्यादा नाराज हो गई थी। और जाहिर सी बात है, हर, हर एक जो रेस होता है वो एक अलग नेचर का होता है। जो एथलीट है वो इतने सालों की मेहनत करके आता है और उसके हिसाब से प्रिपेयर करके आता है। इसको लेकर क्या हुआ कि उन्होंने सोशल मीडिया पर क्रिटिसाइज कर दिया और उसके बाद उनके द्वारा आरोप लगाया गया है कि बेलारूस के जो ऑफिशियल्स हैं वो उनके ओलंपिक विलेज में आए थे और उनको बोला कि आप अपना सामान पैक करिए, हमें एयरपोर्ट निकलना है और हमें वापस जाना है, मतलब कि आप ओलंपिक से वापस चलो, ऐसा यहां पर ऑफिशियल्स आए और उनको बोल दिया। और इसकी वजह से फिर क्या हुआ कि टोक्यो के अंदर ये एयरपोर्ट है हेनेडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और वहां पर चली गई वो जापानीज पुलिस के पास और उन्होंने वहां पर पॉलिटिकल असाइलम मांगा। मतलब ये कहा कि मैं बेलारूस वापस नहीं जाना चाहती हूं, प्लीज मुझे बचा लीजिए, वहां पर मैंने कोई गलत काम नहीं किया है और हो सकता है कि बेलारूस पहुंचते ही मुझे तुरंत जेल के अंदर बंद कर दिया जाएगा। It is not safe for me in Belarus, I didn't do anything, और मुझे 200 मीटर रेस में पार्टिसिपेट करने से मना किया गया, इनकार कर, किया गया। और मैं आपको एक और चीज बता दूं कि उनके जो हस्बैंड हैं वो, वो पहले बेलारूस में थे, वो अब यहां पर यूक्रेन आ चुके हैं, वो भी यहां पर बेलारूस से जो है जा चुके हैं ताकि उनकी भी सेफ्टी यहां पर बनी रहे। और इन सारी चीजों के बीच ये जो पूरा इल्जाम लगाया गया है एथलीट के द्वारा बेलारूस के ऊपर, तो जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है जो कि पूरे olympics को ऑर्गेनाइज करती है, उन्होंने एक इन्वेस्टिगेशन भी लॉन्च कर दिया है और बेलारूस से जवाब भी मांगा है कि इसमें क्या सच्चाई है, आप बताओ ये चल क्या रहा है बेसिकली। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि बेलारूस में सिचुएशन ऐसा क्यों है, मतलब जाहिर सी बात है कि वो अपने ही देश क्यों नहीं जाना चाहती हैं। बेसिकली अगर आप देखोगे बेलारूस के अंदर पिछले साल से बहुत ज्यादा एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट हो रहा है। उनके जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है लुकाशेंको। लुकाशेंको के ऊपर आरोप यह लग रहा है कि वो पिछले 20 साल से सरकार में बने हुए हैं और गलत इलेक्शन कंडक्ट कराकर वो यहां पर जीत जाते हैं, मतलब जो इलेक्शन है वो फेक कराया जाता है, सही से कराया नहीं जाता। और इसकी वजह से पिछले साल तो बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहा था। इनफैक्ट उनके खिलाफ कोई भी जो अपोजिशन खड़ा हो रहा था उनको यहां पर दबाने की कोशिश की जा रही थी, उनको जेल भेज दिया जा रहा था। तो इस तरह का पूरा माहौल आपको देखने को मिलेगा। मतलब इससे यह समझ में आता है कि जो लुकाशेंको हैं वो कोई भी क्रिटिकल जो बयान है वो अपने खिलाफ नहीं सुन सकते। इनफैक्ट ये जो भी इलेक्शंस हुआ था पिछले साल, इसको जित, बाकी जितने देश हैं, चाहे यूनाइटेड स्टेट्स हो और भी कई सारे देशों ने इस इलेक्शंस को रिजेक्ट कर दिया और कहा है कि ये इलेक्शन सही नहीं हुआ है। और इसी की वजह से अगर आप देखोगे तो ये उनके जो नेबर्स हैं, चाहे poland हो गया, लिथुआनिया हो गया, ये आप देख सकते हो ना, ये आपका poland है, लिथुआनिया है, तो यहां से जितने भी लोग भाग रहे थे यहां से क्योंकि उनको गिरफ्तार किया जा रहा था, तो ये लोग poland में आकर पनाह ले रहे थे, लिथुआनिया हो गया, तो ये जो देश हैं वो यूरोपियन यूनियन कंट्रीज के देश हैं, जाहिर सी बात है। और तो यहाँ पर इनका नियम है वो लिबरल होते हैं थोड़ा, तो यहाँ पर उनका है कि ये गलत हो रहा है उनके साथ और हमें मदद करनी चाहिए। तो poland, लिथुआनिया, ये सब इनकी मदद कर रहे हैं। इसीलिए आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर जो अभी एथलीट हैं वो भी poland में जाकर यहां पर रेफ्यूज ले ली हैं। इनफैक्ट अगर आप देखोगे ये जो इनके प्रेसिडेंट है ना लुकाशेंको, इनका स्पोर्ट्स और olympics के साथ बहुत लंबे समय से ताल्लुक आपको देखने को मिलेगा।
इनफैक्ट यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो बेलारूस की नेशनल ओलंपिक कमेटी है उसके ये हेड थे बहुत लंबे समय से। अभी क्या किया है उन्होंने, अपने जो ओल्डर सन है इसी साल फरवरी के महीने में उसको यहाँ पर हेड बना दिया है बेलारूस नेशनल ओलंपिक कमेटी का। और यहाँ पर एक और चीज सामने निकल कर आई थी कि जो एथलीट हैं बेलारूस के, जब वो टोक्यो जा रहे थे उसके जस्ट पहले जो लुकाशेंको हैं उनके द्वारा क्लियर कट बयान आ गया था। और ये देखिए उन्होंने क्या बोला, if you go there like a tourist, अगर आप घूमने के लिए जा रहे हो एंड आप कोई भी मेडल लेकर नहीं आते हो, खाली हाथ आते हो, अच्छा होगा कि आप देश में ही ना आओ। देखिए इस तरह के यहाँ पर बयान यहाँ पर बताए गए थे और जो एथलीट्स हैं उन्होंने आरोप लगाया इसके ऊपर। और इस तरह की अक्सर चीजें देखने को मिलती हैं और इसी की वजह से जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है उन्होंने तो ऑलरेडी लुकाशेंको और उनका जो बेटा है उनको बैन लगा रखा है olympics से, मतलब वो olympics में आ नहीं सकते। और रिसेंटली ये जो भी कुछ हुआ है ना, यहाँ पर जो एथलीट हैं जिन्होंने आरोप लगाया था कि दो ऑफिशियल्स मेरे पास आए ओलंपिक विलेज में और कहा कि अपना बैग पैक करो और वापस जाना है, इसको लेकर क्या हुआ है कि जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है अब उन्होंने दोनों ऑफिशियल्स के ऊपर बैन लगा दिया है और उनको वहां से वापस जाने के लिए बोल दिया है। तो ये पूरा अभी मामला चल रहा है और जाहिर सी बात है सही नहीं है। और आप में से कई लोग कह रहे थे इसके बारे में बताने के लिए कि है क्या बेलारूस के अंदर कौन से एथलीट के साथ क्या हुआ, तो ये पूरा मामला था। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो olympics कब स्टार्ट हुआ था? 1896 हम सबको पता है। और भारत की तरफ से अगर आप देखो कि पहली बार जो पार्टिसिपेशन है वो आपको 1904 में देखने को मिलेगा, ठीक है, 1904 ये भारत की तरफ से मतलब एक मेंबर जो है वो पार्टिसिपेट किया था और मेडल भी जीता था। लेकिन यहां पर आप क्या बता सकते हो कि एज अ टीम, जैसे कि अभी आपने देखा होगा एक पूरा कंटिंजेंट एज अ टीम पूरी हमारी जाती है, तो कौन से ओलंपिक गेम में पहली भारत की टीम यहां पर पार्टिसिपेट हुई थी? क्या वो 1904 में ही हुई थी? 1920, 36, 48, आजादी के जस्ट बाद। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आ सकते हैं, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप उनसे जुड़ सकते हैं। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली डाउनलोड आवर ऐप, वहां से आपको सब कुछ मिल जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.